namaskar बच्चों, <clears throat> Swagat hai apne is YouTube channel पर। बच्चों आज इस वीडियो में हम कक्षा 11 के विद्यार्थियों के लिए history का ये तीसरा चैप्टर लेकर आए हैं, जो चैप्टर का नाम है तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। समझ बच्चों, इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंस ऑब्जेक्टिव यानी जो है अतिलघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय जितने भी क्वेश्चन हैं सब लोग देखेंगे। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, वो साम्राज्य कौन था बच्चों जो तीन महाद्वीपों में फैला हुआ था, यानी लंबा साम्राज्य था, जिसका नाम था बच्चों रोम। रोम आप लोग समझते होंगे, इस आज के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो बच्चों इटली की राजधानी जो है रोम है। इटली एक देश है, इसकी राजधानी रोम है। तो बच्चों रोम जो है बहुत बड़ा साम्राज्य था और तीन महाद्वीपों में फैला था। आप लोग महाद्वीप समझते होंगे, जैसे एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, टोटल सात महाद्वीप हैं। तो महाद्वीप में कई देश आते हैं। तो आज हम देखेंगे, सबसे पहले महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे रोम के संबंधित। तीन महा तीन जो है तीन साम जो है बच्चों महाद्वीप कौन था जिसमें जो है रोम फैला हुआ था, तो महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे। उसके बाद हम लोग बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे। देखो, प्राचीन रोम साम्राज्य का विस्तार विश्व के एक विशाल क्षेत्र में था। रोम साम्राज्य में आज का अधिकांश यूरोप, पश्चिमी एशिया जिसे उर्वरक अर्धचंद्राकार क्षेत्र कहा जाता है, तथा उत्तरी अफ्रीका का एक विशाल क्षेत्र सम्मिलित था। यानी बच्चों अफ्रीका, यूरोप और पश्चिमी एशिया, इन महाद्वीपों में रोम का रोम जो है फैला हुआ था। रोमन साम्राज्य को तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य भी कहा जाता है, यानी तीन महाद्वीपों में फैला था इसलिए ये तीन महाद्वीपों वाला साम्राज्य भी कहा जाता है। रोमन साम्राज्य के ऐतिहासिक ज्ञान स्रोत सामग्री को पाठ सामग्री, प्रलेख या दस्तावेज तथा भौतिक अवशेषों में विभाजित किया जाता है। ईसा मसीह के जन्म से लेकर बच्चों सातवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में छह सौ तीस के दशक तक की अवधि में अधिकांश यूरोप, उत्तरी अफ्रीका और मध्य पूर्व तक के विशाल क्षेत्र में दो सशक्त साम्राज्यों का शासन था। ये दो साम्राज्य कौन थे? रोम तथा ईरान। यूरोप एवं अफ्रीका महाद्वीप को मुख्य रूप से भूमध्य सागर अलग करती है, अलग करता है। यूरोप एवं अफ्रीका महाद्वीप को कौन अलग करता है बच्चों? भूमध्य सागर। रोम साम्राज्य को सामान्य तौर पर दो चरणों, पूर्ववर्ती काल और परवर्ती काल में विभाजित किया जाता है, जा सकता है। इस साम्राज्य में भाषाई विविधता थी, यानी बहुत से भाषाओं को बोलने वाले लोग थे, किंतु प्रशासन के कार्यों में लैटिन व यूनानी भाषाओं का ही जो है बच्चों प्रयोग होता था। रोमन साम्राज्य सांस्कृतिक दृष्टि से ईरान की तुलना में कहीं अधिक समृद्ध एवं विविधतापूर्ण था। प्रथम सम्राट अगस्टस ने 27 ईसा पूर्व में जो राज्य स्थापित किया उसे जो है प्रिंसेप्ट कहा जाता था। अगस्टस एक छत्र एक छत्र शासक और सत्ता का वास्तविक उत्तराधिकारी था। वास्तविक मतलब जो मेन होता है मूल रूप से। प्रथम शताब्दी के मध्य तक उच्च कुल में जन्मे जूलियस सीजर के अधीन रोम साम्राज्य वर्तमान ब्रिटेन और जर्मनी तक फैल गया था। जूलियस सीजर एक सेना नायक था। रोम साम्राज्य में सीनेट एक ऐसी संस्था थी जिसने रोम की गणतांत्रिक सत्ता पर अपना जो है नियंत्रण स्थापित किया था। समझ बच्चों, तो ये थे और भी देख लेते हैं, रोम साम्राज्य की सीनेट में मुख्यतः कुलीन तथा अभिजात वर्ग का वर्चस्व था। कुलीन मतलब जो बड़े लोग होते हैं, समझ बच्चों। और सम्राट और सीनेट के पश्चात सामाजिक शासन की एक दूसरी प्रमुख संस्था सेना थी। एक वेतन भोगी सेना का होना निसंदेह रोमन साम्राज्य की एक प्रमुख विशेषता थी। सेना साम्राज्य में सबसे बड़ा एकल संगठित निकाय था। चलो बच्चों, ये तो मुख्य तथ्य, अब हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। चलो बच्चों, बहुविकल्पी प्रश्न को देखते हैं। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य कौन था? तो अभी हमने बताया बच्चों, रोम साम्राज्य था जो तीन महाद्वीपों में फैला हुआ था। रोम साम्राज्य की प्रमुख भाषा थी, तो रोम साम्राज्य की जो प्रमुख भाषा थी वो लैटिन थी। अगर अगस्टस का एक अन्य नाम क्या था? तो यहाँ आक्टेटियन, ऑक्टेवियन था। अगला क्वेश्चन है, कॉन्स्टेंटाइन ने अपनी दूसरी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो बच्चों कस्तूनिया में बनाई थी। हिप्पो शहर के प्रमुख बिशप कौन थे? तो बच्चों जो है सेंट ऑगस्टिन थे। अगस्टस कब शासक बना? ये जो है सत्ताईस ईसा पूर्व में जो है अगस्टस शासक बना। पैपा, पैपायराइस पत्र का प्रयोग किस रूप में किया जाता था? बच्चों कागज के रूप में किया जाता था। टालमी किस विषय का ज्ञाता था? तो बच्चों खगोल व भूगोल, खगोल व भूगोल का जो है जनक टालमी था, आप लोग पढ़े होंगे। साली-, सालिडर सिक्का किसने चलाया था? तो कॉन्स्टेंटाइन ने जो है सालिस्टर सिक्का चलाया था। अगस्ट, अगस्टस के साम्राज्य को क्या कहते थे? तो प्रिंसिपेट कहते थे। अगस्टस के साम्राज्य को प्रिंसिपेट कहते थे। पैपाराइस का पौधा कहाँ बहुतायत में पाया जाता है? तो बच्चों इसका सही जवाब हो जाएगा मिस्र के में नील नदी के आसपास। नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है बच्चों, नील नदी। तो पैपाराइस का जो पौधा कहाँ बहुतायत में पाया जाता था? नी-, मिस्र में नील नदी के पास पाया जाता था। अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट बहुविकल्पी प्रश्न बच्चों, कोलू मिल-, मिल्ला कौन सी शताब्दी का लेखक था? ये जो है पहली शताब्दी का लेखक था। तीसरी शताब्दी के मध्य पवित्र बाइबिल का अनुवाद किस भाषा में हुआ था? तो बच्चों जो है कॉप्टिक भाषा में हुआ था, समझ रहे हो। चरवाहों एवं अर्ध यायावर लोगों की जो है अवन आकार की झोपड़ियों को क्या कहा जाता था? तो बच्चों मैपाल, मैपालिया कहा जाता था। सही जवाब खा हो जाएगा। रोमन साम्राज्य के लिए कौन सी शताब्दी संकटपूर्ण रही थी? तो उसका ही जवाब बच्चों क्या हो जाएगा? गा हो जाएगा तृतीय शताब्दी। शताब्दी मीन्स क्या होता है बच्चों? सौ वर्षों को शताब्दी कहते हैं। अब हम लोग अतिलघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे बच्चों। चलिए देखते हैं अतिलघुत्तरीय, रोमन साम्राज्य को कब और क्यों दो भागों में बांटा गया? चलिए देखते हैं, सब समझ में आ जाएगा। तो आप रोमन साम्राज्य समझ गए होंगे बच्चों। 350 से 400 ईसा पूर्व में शासन को बेहतर ढंग से चलाने के लिए रोमन साम्राज्य को पूर्वी तथा पश्चिमी दो भागों में बांटा गया था। वर्ष वृत्तांत से क्या आशय है? तो समकालीन इतिहासकारों द्वारा लिखा गया इतिहास वर्ष वृत्तांत कहलाता है। ये वृत्तांत प्रतिवर्ष लिखे जाते हैं।
रोम में गणतंत्र कब तक चला था? तो बच्चों रोम में गणतंत्र 509 ईस्वी से सत्ताईस ईस्वी तक चला था। गणतंत्र से बच्चों क्या था, जहाँ भी गणतंत्र व्यवस्था होती है वहाँ राजा जो है, राजा का क्या होता है बच्चों, चुनाव होता है, समझ रहे हो, वहाँ का राजा चुनाव होता है। जैसे अपने यहाँ इंडिया में गणतंत्र व्यवस्था है, समझ रहे हो। नाम मात्र राष्ट्रपति के पास नाम मात्र शक्तियाँ होती हैं, वास्तविक शक्तियाँ प्रधानमंत्री उसकी मंत्रिपरिषद में होती है। अगला क्वेश्चन है, ऑगस्टस का शासनकाल क्यों याद किया जाता है? तो बच्चों ऑगस्टस का शासनकाल शांति के लिए याद किया जाता है। किसके लिए? शांति के लिए। एम्फोरा क्या थे? एम्फोरा जो है ढुलाई के ऐसे मटके अथवा कंटेनर थे जिनमें शराब, जैतून का तेल और दूसरे तरल पदार्थ जो है लाए व ले जाया जाते थे। बहुदेववाद का क्या अर्थ है बच्चों? तो बहुदेववाद का अर्थ है अनेक देवी देवताओं की पूजा उपासना करना बहुदेववाद कहलाता है। सीनेट क्या है? अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, आप कंपटीशन के एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंस है। सीनेट क्या है? सीनेट बच्चों धनी कुलीन वर्ग का समूह था जो शासन चलाता था। कुलीन जो बड़े लोग होते हैं, समझ रहे हो। रोम के तीन बड़े शहरी केंद्रों के नाम लिखिए। तो रोम के तीन बड़े शहरी केंद्र कौन कौन थे? कार्थेज थे, सिकंदरिया, एंटियोक। रोम के शहरी जीवन की दो विशेषताएं लिखिए। तो रोम के शहरी जीवन की दो विशेषताएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, प्रत्येक शहर में सार्वजनिक स्नानागृह होता था। सार्वजनिक मीन्स होता है जो सब यूज करे। दूसरा है बच्चों, लोगों को उच्च स्तर के मनोरंजन उपलब्ध थे। अगला क्वेश्चन है, सेंट ऑगस्टिन कौन था? तो जो है सेंट ऑगस्टिन उत्तरी अफ्रीका के हिप्पो नामक नगर का बिशप था और चर्च के जो है बौद्धिक इतिहास में जो है उसका उच्चतम स्थान था। रोमवासी किन किन देवताओं की पूजा करते थे? रोमवासी जो है किन किन देवताओं की पूजा करते थे? तो बच्चों रोमवासी जो है निम्नलिखित देवताओं की पूजा करते थे। निम्नलिखित हो जाए नंबर एक जुपिटर, जूना, मिनर्वा, मार्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। पैपाराइस पत्र का प्रयोग किस कार्य में होता था? अभी हमने बहुविकल्पी में बताया था पैपाराइस का पत्र प्रयोग बच्चों लेखन कार्य के लिए किया जाता था। रोमन साम्राज्य कहाँ कहाँ तक फैला हुआ था बताए हैं, पढ़ा दिए हैं तो जान कर लोगे। देखो बच्चों, जो रोमन साम्राज्य के विशाल राज्य क्षेत्र में वर्तमान यूरोप का अधिकांश भाग, पश्चिमी एशिया का क्षेत्र जिसे उर्वर अर्धचंद्राकार क्षेत्र भी कहा जाता है, तथा उत्तरी अफ्रीका का एक बड़ा भाग जो है सम्मिलित था। अगला क्वेश्चन है, ईसा मसीह के जन्म से लेकर सातवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक विश्व में कौन से दो बड़े साम्राज्य थे? तो बच्चों रोम साम्राज्य और ईरानी साम्राज्य, समझ रहे हो। कौन सा समुद्र यूरोप एवं अफ्रीका महाद्वीप को अलग करता है? तो बच्चों भूमध्य सागर यूरोप एवं अफ्रीका महाद्वीप को अलग करता है। प्रथम रोमन सम्राट ऑगस्टस ने सत्ताईस ईसा पूर्व में किस नाम से राज्य स्थापित किया था? तो प्रथम रोमन सम्राट ऑगस्टस ने सत्ताईस ईसा पूर्व में जो राज्य स्थापित किया उसे जो है प्रिंसिपेट कहा जाता था।
सम्राट एवं सीनेट के पश्चात साम्राज्यिक शासन की एक अन्य प्रमुख संस्था क्या थी? तो बच्चों सम्राट एवं सीनेट के पश्चात साम्राज्यिक शासन की एक अन्य प्रमुख संस्था सेना थी। प्रथम सम्राट अगस्टस के बाद तीन रोमन सम्राटों के नाम बताइए। तो पहला बच्चों सम्राट टिबेरियन चौदह से सत्ताईस ईस्वी, उसके बाद सम्राट त्रजान, उसके बाद में सम्राट हैड्रियन। रोमन साम्राज्य में दिनारियस का क्या क्या था? दिनारियस क्या था? तो रोमन साम्राज्य दिनारियस एक चांदी का सिक्का था जिसमें लगभग चार सौ पचास पाँच ग्राम विशुद्ध जो है चांदी जो है होती थी। कौन सा नगर उन्यासी ईस्वी में ज्वालामुखी फटने से नष्ट हो गया था? तो पोम्पोई नगर उन्यासी ईस्वी में ज्वालामुखी फटने से जो है क्या हो गया था? नष्ट हो गया था। ज्वालामुखी आप बच्चों जानते हो, ज्वालामुखी समुद्रों वगैरह ज़्यादा ज़्यादा समुद्रों में समुद्रों वगैरह से निकलती है, जिसमें आग वगैरह निकलता है। प्राचीन रोम साम्राज्य में जैतून का तेल की जिन कंटेनरों में ले जाया जाता था उन्हें जो है क्या कहते थे? तो बच्चों जो है स्पेन में उत्पादित जैतून का तेल मुख्य रूप से ऐसे कंटेनरों में ले जाया जाता था जिन्हें जो है ड्रेसल बीस कहते थे। इसका यह नाम हेनरिक ड्रेसल नामक पुरातात्विक के नाम पर आधारित था। पुरातात्विक जो जो खुदाई उदाई बच्चों करवाता है उसे पुरातात्विक कहलाते हैं। जल शक्ति का प्रयोग कहाँ की खेत खानों में होता था? तो स्पेन की सोने तथा चांदी की खानों में जल शक्ति से खुदाई की जाती थी। सम्राट कंस्टेंटाइन द्वारा जो है स्थापित रोमन राजधानी कंस्तुनिया का वर्तमान नाम क्या है? तो कंस्तुनिया का वर्तमान नाम जो है इस्तांबुल है। किस रोम, रोमन सम्राट ने ईसाई धर्म को राजधर्म घोषित किया था? तो सम्राट कंस्टेंटाइन ने ईसाई ईसाई धर्म को जो है राज घोष, राजधर्म जो है घोषित किया था। कंस्तुतुनिया को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो कंस्तुतिनिया को जो है बेंजेटाइन नाम से भी जाना जाता है। चलो बच्चों लघुत्तरीय प्रश्न थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, पेपाराइस के विषय में आप क्या जानते हैं? पेपाराइस एक सरकंडे जैसा पौधा था। यह पौधा मिस्र में नील नदी के किनारे उगता था। इस पौधे से जो है लेखन सामग्री तैयार की जाती थी। इसका उपयोग व्यापक रूप से में किया जाता था। पेपाराइस पत्रों पर हजारों संविदाएं, लेख पत्र तथा सरकारी दस्तावेज लिखे हुए पाए गए हैं। इन्हें पेपाराइस वैज्ञानिकों द्वारा जो है प्रकाशित किया गया है। सीनेट नामक संस्था के विषय में आप क्या जानते हैं? सीनेट नामक संस्था के विषय में आप क्या जानते हैं? आइए बच्चों इसका उत्तर देखेंगे। रोम में सीनेट कुलीन वर्ग के लोगों का एक समूह था जिसमें धनी परिवारों के लोग शामिल थे। गणतंत्र वास्तविक सत्ता सीनेट नामक निकाय में ही निहित थी। कुलीन वर्ग के लोग सीनेट के माध्यम से ही सरकार चलाते थे। सीनेट की संस्था जीवन भर चलती थी, जिसके लिए जन्म के स्थान पर धन और पद प्रतिष्ठा को अधिक महत्व दिया जाता था। जूलियस सीजर के दत्तक पुत्र तथा उत्तराधिकारी ऑक्टेवियन ने गणतंत्र को जो है समाप्त कर दिया। समझ रहे हो बच्चों? रोम समाज में महिलाओं की दशा कैसी थी? रोम साम्राज्य में समाज महिलाओं की दशा कैसी थी? तो हेडिंग डाल लेंगे, रोम के समाज में महिलाओं की दशा।
दशा निम्नलिखित थी। नंबर एक, रोम के समाज में महिलाओं की स्थिति सुदृढ़ थी यानी मजबूत थी। पत्नी अपनी संपत्ति अपने पति को हस्तांतरित नहीं करती थी और पैतृक संपत्ति पर उसका जो है अधिकार बना रहता था। नंबर दो, महिलाएं अपने पिता की मुख्य उत्तराधिकारी बन रह बनी रहती थी और अपने पिता की मृत्यु होने पर उसकी संपत्ति की जो है स्वतंत्र मालिक बन जाती थी। इस प्रकार महिलाओं को जो है पर्याप्त अधिकार प्राप्त थे। विवाह विच्छेद आसान था। पति अथवा पत्नी द्वारा विवाह भंग करने के उद्देश्य से सूचना देना जो है पर्याप्त था। समझ रहे बच्चों? निम्नलिखित के विषय में आप क्या जानते हैं? Julius Caesar, Augustus, Marcus Aurelius. आइए बच्चों, इंपॉर्टेंस है क्वेश्चन परीक्षा दृष्टि से। देखो, सबसे पहले हम लोग जूलियस सीजर के बारे में बात करेंगे। छियालीस ईसा पूर्व से चौवालीस ईसा पूर्व। जूलियस सीजर मौलिक रूप से रोम का एक महान सेनापति था, जिसने अनेक युद्धों तथा रोमन दासों के विद्रोहों को कुचलने के पश्चात अपने जो है प्रतिद्वंदी पाम्पी की मिस्र में हत्या कर दी। उसने जो है छियालीस ईसा पूर्व में एक तानाशाह के रूप में रोम की गद्दी को प्राप्त किया था। अगस्टस अगस्टस या अगस्टस या ऑक्टेवियन जूलियस सीजर का ही वंशज था। वह सैंतीस ईसा पूर्व में जो है रोम साम्राज्य का सर्वाधिक शक्तिशाली व्यक्ति हो गया। उसने अगस्टस पवित्र और इम्परेटर राज्य का जो है प्रथम नागरिक नामक पद पदवियाँ ग्रहण की और 24 वर्ष तक रोम का पर शासन किया। कारकस मार्कस ओरिलियस अगस्टस के पश्चात के शासकों में सबसे योग्य शासक मार्कस ओरिलियस थे। उसने लगभग 20 वर्षों तक राज किया। वह योग्य सेनापति, कुशल प्रशासक व महान दार्शनिक था। रोमन साम्राज्य में गणतंत्र यानी रिपब्लिक शासन व्यवस्था क्या थी? तो रोम में गणतंत्र एक ऐसी संस्था या शासन व्यवस्था जिसमें वास्तविक सत्ता सीनेट नामक संस्था में निहित थी। जैसे बच्चों आज के ज़माने में आज परिप्रेक्ष्य देखा जाए इंडिया में तो राष्ट्रपति नाम मात्र होता है, वास्तविक शक्ति हमने बताया प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद के बात होती है। उसी उस समय सीनेट में निहित थी। सीनेट में धनवान परिवारों के एक छोटे समूह का बोलबाला था, जिन्हें ये अभिजात वर्ग कहा जाता था। व्यवहारिक तौर पर सीनेट के माध्यम से ही अभिजात वर्ग शासन चलाता था। अब आप लोग समझ गए अभिजात वर्ग क्या होता है। सीनेट की संस्था जीवन भर चलती थी और उसके लिए जन्म की तुलना में धन, गणतंत्री पद पर पद व प्रतिष्ठा का अधिक महत्व दिया जाता था।